वेल्कम तो माई चैनल अल इंडिया राइटर्स गाइज तो आज हमने हैं एक छोटी सी जगे डिस्कवर की है जो कि जादा दूर नहीं है हमारे घर से कुछ 40 या 45 किलोमेटर के असफास है तो अभी वो नहीं नहीं है जो मतलब जो जगे वो नहीं नहीं इन्वेंट हुई है इससे पहले नहीं थी यहां बाकी जो इंफॉमेशन है वो तनुज रताएगा अलो गाइज एक यहां से 40 किलोमेटर दूर एक जगे का नाम है कुंड़ा पोचम्मा तो देर से रिजर्वाइर ओवर देर आपके कोटा सा टैम है और यह मर्कुक मंदल में आता है तो लेट्स केट स्टार्टेट ठीक है तो बाकी जो इन्फॉमेशन है जो जो भी जगे है तो हम वहां जाके डरेकली देखते हैं और आप लोगो दिखा तो गाइस हमेशा की तरह बारिश हो गई है और मौसम काफी यह देखिए बहुत तेज बारिश स्टार्ट हो गई है हम लोग कहीं पर भी जाते हैं बारिश सबसे पहले हो जाती है तो हमको अभी थोड़ा रु हम बोले थे बारिश स्टार्ट हो गई है और हम लोग यहां पर रिसाला बजार वाटर टैंक में खड़े हुए हैं और हेलमेट को लगाते हैं खोबड़ी में और चलते हैं करोवा यहां कर छो कर दो डाने कर दो MAR- कर दो बादा은 ? कर दो मार्थ सोटल वारिज बंद हो जारी है और फाइनली बारिज बंद होई है और हमारे बारिज जो दोस्त है उनका आता पता नहीं है राहिक कहां पे हैं तो चाहे दो लोग पहुंच गया होंगे आगे चलते हैं और देखते हैं कि अज़ प्रेखते हैं और देखते हैं और देखते हैं और देखते हैं हम लोग लोकेशन पर पहुंच गया हैं यह रही वह जगह तो वहां पर आए गया सविनाश लोग हैं मुझे देखतो रहे हैं यहां से को बंड़ा को सेमा बोलते हैं और यह पूरा अटिक्स है कि अज़ बंड़ा बंड़िये और देखते हैं सयाटिक्ट यह जप लोग भाँ अज़ खर भाँ कि अज़ खर बंड़ा कर दो गाइस फाइनली हम लोग पहुंच गए है रिजर्वाय मेरे पीछे है और लोकेशन काफी अच्छा है जैसे किया मेरे पीछे देख सकते हैं और बारिश हो रही है और पूरे भीग चुके हैं देखिए व्लॉगिंग के लिए क्या क्या करना पड़ता है मेक शूर यू लाइक देख सकते हैं रिजर्वाय काफी प्यारा लग रहा है और काफी बड़ा रिजर्वाय है और दनुच कैसा लग रहा है बहुत बढ़ी है मदा र बनवाय रहा है तो हमारे जो चीफ मिनिस्टर साहब है केसियार उन्होंने बनवाया है और काफी बड़ा है मतलब अगर आप पीछे लाइन देख रहे हैं ये पूरा ये जो रोड है ये जो मेरे पीछे रोड दिख रही है ये पूरा वहां तक जाती है और यहां से अगर आ कि तो तो मिनवाय है ? कि रहां से जाती है ? कि रहे जाती है है Man City बड़े कापी यहा यहाँ जाती है झाल झाल पदर नहीं आप लोग देख पाए रहे हैं की नी बट मुझे यहाँ पर एक रेंबू देख रहा है हलका सा वहाँ पर बहुत प्यारा लग रहा है मतलब नेकेड आइस से देखने का अलगी मसा है और मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ यहाँ पर नीला आस्मान पर यहाँ पर ब्राउन होते हुए यह देखिए कितना प्यारा व्यू लग रहा है यार मतलब ऐसा हाड़ली देखने को मिलता है है द्रवाद जैसे शहर में बट बहुत प्यारा है तो गाइस आज हम लोग आया है बहुत प्यारी सी जगे जो की हैदराबाद से कुछ 40 या 45 किलो मेटर इस दूर है जगे का नाम है कॉंड़ा पोचमा जो की मरकूक मंडल में आता है और जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं काफी बड़ा रिजर्वायर है और जिस मौसम में हम लोग आए हैं काफी प्यारा मौसम है उस तरफ बादल हो रखे हैं और हलकेल की बारिश भी हो रही है तो अगर आपको इस जगे में आना है तो मैं आपको रिक्मेंट करूँगा कि आप शाम को ही आईए क्योंकि शाम को यह जगे बहुत प्यारी लगती है जैसे कि आप पूरा मेरे पीसे देख सकते हैं तो आप 3-4 बज़े के आस-पास यहां पे आ सकते हैं 3-4 गंटे आप अराम से यहां बैटके अपना एंजोई करके जा सकते हैं बाती जगे काफी ब्यारी है मैं फर्स टाइम आया हूँ यहां पे शायद यह नया खुला है इससे पहले मैंने इसके बारे में सुना नहीं था मुझे कल ही पता चला है और मैं आज आ गया हूँ अपनी अपने बारे मैं लोग वापस जाना जाते हैं क्योंकि अधेरा हो जाता है तो यहां पर कीडे मगओड़े आने लगते हैं और लाइक विजबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है क्लाइटिंग अगर नहीं है आगे स्पीश में तो इसलिए अभी हम लोग वापस अपने घर जान इंडियर इडाइड़स थाओं शेखें अबार नियू इस अजान अगर्णियर अच्राइड़स खाड़ीर ने जाती है आगे थे विजबिलिटी थे अटाइड़स तार यहां कर दो कर दो कर दो कर दो कि आएod कर दो सब्सक्राब मुप भाइख एम संप्सक्राब कर दो